प्रस्तुत है कविता Sangatkar. इसके कवि हैं मंगलेश डबराल। पृष्ठ संख्या बावन से छप्पन। मंगलेश डबराल। मंगलेश डबराल का जन्म सन 1948 में टिहरी गढ़वाल के काफल पानी गाँव में हुआ था और शिक्षा दीक्षा हुई देहरादून में। दिल्ली आकर Hindi पैट्रियट, प्रतिपक्ष और आसपास में काम करने के बाद वे भोपाल में भारत भवन से प्रकाशित होने वाले पूर्वग्रह में सहायक संपादक हुए। इलाहाबाद और लखनऊ से प्रकाशित अमृत प्रभात में भी कुछ दिन नौकरी की। सन उन्नीस में जनसत्ता अखबार में साहित्य संपादक का पद संभाला। कुछ समय सहारा समय में संपादन कार्य करने के बाद आजकल वे नेशनल बुक ट्रस्ट से जुड़े हैं। मंगलेश डबराल के चार कविता संग्रह प्रकाशित हुए हैं। पहाड़ पर लालटेन, घर का रास्ता, हम जो देखते हैं और आवाज़ भी एक जगह है। साहित्य अकादमी पुरस्कार, पहल सम्मान से सम्मानित मंगलेश जी की ख्याति अनुवादक के रूप में भी है। मंगलेश जी की कविताओं के भारतीय भाषाओं के अतिरिक्त अंग्रेज़ी, रूसी, जर्मन, स्पानी, पोलस्की और बल्गारी भाषाओं में भी अनुवाद प्रकाशित हो चुके हैं। कविता के अतिरिक्त वे साहित्य, सिनेमा, संचार माध्यम और संस्कृति के सवालों पर नियमित लेखन भी करते हैं। मंगलेश की कविताओं में सामंती बोध और पूंजीवादी छल छद्म दोनों का प्रतिकार है। वे यह प्रतिकार किसी शोर शराबे के साथ नहीं, बल्कि प्रतिपक्ष में एक सुंदर सपना रचकर करते हैं। उनका सौंदर्य बोध सूक्ष्म है और भाषा पारदर्शी। Sangatkar कविता गायन में मुख्य गायक का साथ देने वाले Sangatkar की भूमिका के महत्व पर विचार करती है। दृश्य माध्यम की प्रस्तुतियों जैसे नाटक, फ़िल्म, संगीत, नृत्य के बारे में तो यह सही है, हम समाज और इतिहास में भी ऐसे अनेक प्रसंगों को देख सकते हैं जहाँ नायक की सफलता में अनेक लोगों ने महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। कविता हम में यह संवेदनशीलता विकसित करती है कि उनमें से प्रत्येक का अपना अपना महत्व है और उनका सामने न आना उनकी कमज़ोरी नहीं, मानवीयता है। संगीत की सूक्ष्म समझ और कविता की दृश्यात्मकता इस कविता को ऐसी गति देती है, मानो हम इसे अपने सामने घटित होता देख रहे हैं। Sangatkar मुख्य गायक के चट्टान जैसी भारी स्वर का साथ देती, वह आवाज़ सुंदर कमज़ोर कांपती हुई थी। वह मुख्य गायक का छोटा भाई है या उसका शिष्य, या पैदल चलकर सीखने आने वाला दूर का कोई रिश्तेदार। मुख्य गायक की गरज में वह अपनी गूंज मिलाता आया है प्राचीन काल से।
गायक जब अंतरे की जटिल तानों के जंगल में खो चुका होता है या अपने ही सरगम को लांघ कर चला जाता है भटकता हुआ एक अनहद में, तब Sangatkar ही स्थायी को संभाले रहता है। जैसे समेटता हो मुख्य गायक का पीछे छूटा हुआ सामान, जैसे उसे याद दिलाता हो उसका बचपन जब वह नौसिखिया था। तार सप्तक में जब बैठने लगता है उसका गला, प्रेरणा साथ छोड़ती हुई उत्साह अस्त होता हुआ, आवाज़ से राख जैसा कुछ गिरता हुआ, तभी मुख्य गायक को ढांढस बंधाता, कहीं से चला आता है Sangatkar का स्वर। कभी-कभी वह यूँ ही दे देता है उसका साथ, यह बताने के लिए कि वह अकेला नहीं है और यह कि फिर से गाया जा सकता है। गाया जा चुका राग और उसकी आवाज़ में जो एक हिचक साफ़ सुनाई देती है या अपने स्वर को ऊँचा ना उठाने की जो कोशिश है, उसे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता समझना चाहिए। प्रश्न अभ्यास। एक, Sangatkar के माध्यम से कवि किस प्रकार के व्यक्तियों की ओर संकेत करना चाह रहा है? Sangatkar जैसे व्यक्ति संगीत के अलावा और किन-किन क्षेत्रों में दिखाई देते हैं? तीन, Sangatkar किन-किन रूपों में मुख्य गायक गायिकाओं की मदद करते हैं? चार, भाव स्पष्ट कीजिए। और उसकी आवाज़ में जो एक हिचक साफ़ सुनाई देती है या अपने स्वर को ऊँचा ना उठाने की जो कोशिश है, उसे विफलता नहीं, उसकी मनुष्यता समझा जाना चाहिए। पाँच, किसी भी क्षेत्र में प्रसिद्धि पाने वाले लोगों को अनेक लोग तरह-तरह से अपना योगदान देते हैं। कोई एक उदाहरण देकर इस कथन पर अपने विचार लिखिए। छह, कभी-कभी तार सप्तक की ऊंचाई पर पहुंचकर मुख्य गायक का स्वर बिखरता नज़र आता है। उस समय Sangatkar उसे बिखरने से बचा लेता है। इस कथन के आलोक में Sangatkar की विशेष भूमिका को स्पष्ट कीजिए। सात, सफलता के चरम शिखर पर पहुँचने के दौरान यदि व्यक्ति लड़खड़ाता है, तब उसे सहयोगी किस तरह संभालते हैं? रचना और अभिव्यक्ति। आठ, कल्पना कीजिए कि आपको किसी संगीत या नृत्य समारोह का कार्यक्रम प्रस्तुत करना है, लेकिन आपके सहयोगी कलाकार किसी कारणवश नहीं पहुँच पाए। क, ऐसे में अपनी स्थिति का वर्णन कीजिए। ख, ऐसी परिस्थिति का आप कैसे सामना करेंगे?
नौ, आपके विद्यालय में मनाए जाने वाले सांस्कृतिक समारोह में मंच के पीछे काम करने वाले सहयोगियों की भूमिका पर एक अनुच्छेद लिखिए। दस, किसी भी क्षेत्र में Sangatkar की पंक्ति वाले लोग प्रतिभावान होते हुए भी मुख्य या शीर्ष स्थान पर क्यों नहीं पहुँच पाते होंगे? पाठ्येतर सक्रियता। आप फ़िल्में तो देखते ही होंगे। अपनी पसंद की किसी एक फ़िल्म के आधार पर लिखिए कि उस फ़िल्म की सफलता में अभिनय करने वाले कलाकारों के अतिरिक्त और किन-किन लोगों का योगदान रहा। आपके विद्यालय में किसी प्रसिद्ध गायिका की गीत प्रस्तुति का आयोजन है। क, इस संबंध में सूचना पट्ट के लिए एक नोटिस तैयार कीजिए। ख, गायिका और उसके संगतकारों का परिचय देने के लिए आलेख तैयार कीजिए। शब्द संपदा। Sangatkar अर्थात मुख्य गायक के साथ गायन करने वाला या कोई वाद्य बजाने वाला कलाकार, सहयोगी। गरज, ऊँची गंभीर आवाज़। अंतरा, स्थायी या टेक को छोड़कर गीत का चरण। जटिल अर्थात कठिन। तान अर्थात संगीत में स्वर का विस्तार। नौसिखिया अर्थात जिसने अभी सीखना आरंभ किया हो। राख जैसा कुछ गिरता हुआ अर्थात बुझता हुआ स्वर। ढांढस बंधाना यानी तसल्ली देना, सांत्वना देना। यह भी जाने सरगम। संगीत के लिए सात स्वर तय किए गए हैं। वे हैं षडज, ऋषभ, गांधार, मध्यम, पंचम, धैवत और निषाद। इन्हीं नामों के पहले अक्षर लेकर इन्हें सा, रे, ग, म, प, ध और नी कहा गया है। सप्तक। सप्तक का अर्थ है सात का समूह। सात शुद्ध स्वर है, इसलिए यह नाम पड़ा। लेकिन ध्वनि की ऊंचाई और नीचाई के आधार पर संगीत में तीन तरह के सप्तक माने गए हैं। यदि साधारण ध्वनि है तो उसे मध्य सप्तक कहेंगे और ध्वनि मध्य सप्तक से ऊपर है तो उसे तार सप्तक कहेंगे तथा ध्वनि मध्य सप्तक से नीचे है तो उसे मंद सप्तक कहते हैं।